मौधी जी तो हैं एक नंबर हैं लेकन नीचे कर्मचारी कोई मतलब के नहीं है देखने की सरकार है और कुछ नहीं है सब मौधी मौधी करते हैं सब देखने का मौधी है किसानों को 10-10-11-11 वाजे रात जाना पड़ा रहा है रात में सरकारी जो कर्मचारी है मंडी कर्मचारी लोग सब्सक्राइब ले रहे हैं गाड़ी आए जाए कौन का गईया अंदर जा रही बाहर जा रही उन्से कोई मतलब नहीं पारी परेसान निकला 20 रुपए दो बश्चाइब लेकर अशल मतलब का मर तो बारा बजे ग्यारा बजे रात को जाना पड़ता है और मतला पर मतल में फिल लग जाओ पाँच छे घंटे सोने मिलता है किसान को मात्र वो तो अब क्या करें में एसा लगता है जब धूप तबती है राध राध शिप्ट बदलते हैं उटी जब जागे कहीं फजल मटर पेदा होता है किसान सब्सक्राइब किसान को लाइट मिली तरीका से लाइट के लिए बूल मनलब दस घंटे देती है किसान को पहांच एक तुम तुम चल रहे हैं तो आठ साथ घंटे में कैसी सचाई कर पाऊ गया आप जे बताईए लेकिन आज तक मंडी आप पर आए नहीं सच्छों साब तो हम मिल करके यह सवाल जरूर पूछां को उनको पैसे अब जैसे सफाई की बात यहां पर हुई होता है तो उसका तो नगर निगम को कोई तेंडर मंडी का है यहां कोई भी प्रसाशन की पूरी गलती है ताकि न गाड़ी की न ड्राइबर की न किसान की कोई गलती नहीं कभी अजिकारी का नहीं है बता दो एक मंडी में गाड़ी में 42 गाड़ रहे सब गाड़ भग गए इन लोग शकूंच 20 रुपए बोरा ले रहे हैं गाड़ी आए जाए कौन का गईया अंदर जा रही बाहर जा रही उनसे कोई मतलब नहीं निकला 20 रुपए दो मैं सरकार स मैंनों कामना करता हूं कि मटर का रेट थोड़ा वाट टाइट हो किसान और आठ रुपए से लेकर 15-16 रुपए तक बिक रहा है पिचारे किसान 10,000 रुपए बीज ले रहे हैं तो उनको क्या पढ़ रहा सिक्मी 35-45,000 रुपए ये कल लेते हैं लेकर वो किसान क्या करेगा कई किसान ने अभी पानी गिरा था जिसने तो फांजी लगा के मर गए बहुत सी दो तीन किसान ऐसे फांजी लगा के मर चुके हैं बेल खेड़ा छेत्रे से एक किसान मर रहा है सब्सक्राइब कर देखने की सरकार है और कुछ नहीं है सब मौधी मौधी करते हैं जब देखने का मौधी है मौधी सरकार आने से पहले किसान की सित्थ बहतर थी कि अब बहतर है अरे बहतर जबी थी अभी भी है लेकिन ऐसा है लेकिन देख रहें कुछ नहीं है जैसे इसके नीचे वाले कोई कुछ नहीं देखता है मौधी जी तो हैं एक नंबर हैं लेकर नीचे कर्मचारी कोई मतलब के नहीं है कितना टाइम लग जाता है मतल को बेचने में तो बारा बजे ग्यारा बजे रात को जाना पड़ता है और सुबहे छे फिर उट जा पांच बजे फिर मतल में फिल लग जाओ अच्छे घंटे सोने मिलता है किसान को मात्रे बताइए आप चार्जे नहीं हो पाएं अब मूल लटका के दस रुपे बेका आपका मटर पापा बेटा ने बोला आठ रुपे दस रुपे बेका अरे और क्या करेंगी अपन तो कुछ नहीं बचला अभी एक किसान से हम मिले तीन एकड की फसल सोलह हजार रुपे में बेच के गए है और बोले पत्चीस हजार के करेब तो खार्ची लग गया है और जो यह किसान में खुद मजदूरी करता है सुबह से रात तका करके तो उसको तो जो तो क्या करें मेनत कैसा लगता है जब दूप तबती है जब जागे कहीं फसल मटर पेदा होता है देकर यहीं मानु कामना है मटर कम से कम 20 रुपे से ऊपर बेकना चाहिए मंडी की वबस्ताओं पर क्य सही नहीं है पूरे बिल्कुल जाम लगा रहता है जैसे समर्थन मूल होता है तो समर्थन मूल मटर कभी होना चाहिए नहीं होना चाहिए वह तो होना ही चाहिए ना जब तो वेवस्ताओं अच्छी रहे ही किसान की मांग है और रहे बीच से 22 जैसा भी हो लेका बीच से कम नहीं करता हूं कि कम से कम तीन से चार के बीच स्टार्ट होना चाहिए साथ आठ बजे तक बिकना चाहिए मटर एक बजे से चाहिए और यहां पर मंडी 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 जो कैंपस है यहां पर अधिकारी करमचारी कोई कभी मंडी का आता है किसान और व्यापारी आपस में सहमतिके द्वारा यह मंदी पूरी सान किसान को लाइट मिली तरीका से फसलों को यहां पर कोई नहीं पाता क्या है अपनी मानमानी खरीदते हैं व्यापारी 15 रुपे बाला मटर 10 किसान को किसान को देना पड़ेगा अथार रुपे अब ब्यापारी बोल रहा है कि मेरे 10 रुपे लोगा अब नहीं ले रहा है किस्टमर को तो 30 रुपे चालिस रुपे तक फिर मटर बेच आता हुए लेकिन यहां किसानों को सब बाहर भी 30 रुपे 40 रुपे सभी प्रिकार का बिकरा है किस चीज पर क्या चाहिए कितनी लागत आती इसमें क्या होता है लेकर मटर का फिक्स नहीं है मटर तो फिरी में मिले ना किसानों को पईसे तो फिरी जा रहा है आपने दुकान जाते किरान दुकान वहां मूल फिक्स है सरकार ने जब क्रिसी कानून हटाए तब तो बादा भी किया था नियुंता में मैंस पी आज तक नहीं मटर की बात क्या करें जिन पर लगा हैं वहुत है क्या दस घंटी सरोकार वोली तक चन्ता मिलती है को बी आठ घंटे मिलती है मतलै मिलती अजग है मिलती है और कूट स्कूब अधर हो पकड़ी है है गया किarakो पर निछ साथ में मीथ टूब्य आपका दस लोजन चल रहे हैं तो आठ साथ घंटे में कैसी सचाई कर पाऊगों आप बताईए तो किसानों को आठ घंटे मुझे लाइट मिल पाती है च्छे बाइए से लेकर आठ नो बजे रात तक रहे रेगुलर तो अच्छा रहे किसानों को परिसानी भी नहीं होगी